नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुकला और आप देख रही हैं बोल्सकाय अक्षित तृतिया को सभी शुब कारियों को करने हितू शुब मुहुरत के तौर पर जाना जाता है हम इसे सभी लोग स्तिथी को सोना और अनकीमती वस्तूएं खरीदने के लिए शुब मानते हैं मगर हम आपको बता दें कि इस दिन केवल वस्तूएं खरीदना ही नहीं बलकि दान करना भी बहुत ही मंगलकारी होता है आज हम इस वीडियो में आपको बता रही हैं किन वस्तूएं के दान करने से सौभाग में व्रद्धी होती है तो चलिए शुरू करते हैं विवाहित महिलाएं इस दिन किसी गरीब इस्त्री को कुमकुम का दान करें इसके साथ ही सुहा की अनिसामगरी भी दान कर सकती है विवाहित महिलाओं का ये दान उनके पती को दीरगहयू प्रदान करेगा अक्षितृतिया के दिन किसी संत महात्मा को आप स्वच्छ जल के साथ सुपारी दान कर सकते हैं ऐसा करने से आपको धन संपत्ती की प्राप्ती होगी। अक्षितृतिया के दिन यदि आप चंदन की लकडी का दान करते हैं, तो भविश में दुरगटनाओं से आपकी रक्षा होती है। इस शुप्तिती पर यदि आप पान के स्वच्छ पत्तु का दान करें, तो निकट भविश में आपको यश और गौरफ की प्राप्ती होगी। अक्षितृतिया पर अगर आप पानी वाला हरा नारियल किसी गरीब को दान करते हैं, तो आपके पूरवज आप पर प्रसन होते हैं। इस शोब अफसर पर विद्धारती दूद या उससे बनी हुई वस्तूओं जैसे चांच मक्षन का भी दान कर सकते हैं। ऐसा करने से उन्हें उज्वल भविश की प्राप्ती होती है। दीरगायू प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अक्षित रुदिया के दिन किसी गरीब को नए वस्तूओं का दान कर सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लाइफस्टैल से जुड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहें बोल्सकाय।